हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कैसी ओंमा आमें टीक हूं आप कैसे बच्छा बस मैं ठीक हूं आपके लिए गरम पुरी लाईए अभी खा लो आप नश्टा कर लो चाहा एंठीक है अच्छा मुझे कुई काम से जाना है तो मैं आती हूं फिर आपसे आके बेलती हूं खा ले ना ये नाश्टा अश्टा में हुआ पुलीस पुछा जाए ये पूजा जाए पूजा ज़रा चेक करो ज़रा समान चेक करो फोन किसने किया था मैंने किया सर मेरे नाम सत्यदेव राठी है ये पास वाली बिल्डिंग में रहता हूं रोज की तरह मैं काम पे जा रहा था तो मैंने देखा बुरी मा फून से लगपत है इसलिए आपको फोन कर दिया है पचानते हो ने हां लाल चुक पे रहने वाले हर कोई इनने बुडी मा बुलाते है कोई खाना देता तो बदले में दूआ देती है सब मैंने भी कई बार उनने खाना दिया हूँ सार, इसके हाथ पर ये नाम है, जानकी, चाय दिनी का नाम हो? हाँ, हो सकता है, सामान में भी कुछ नहीं मिला, इडी पर फो गरे कुछ भी नहीं है, देखो, इन जानकी के बारे में कुछ और पता चलता है तो, अपूजा, बाड़ी को पोस्टमाटम के लिए भेजा, सार, और शर्मा, जर आज पास चेक करो, कोई CCTV कैमरा है क्या, सार, सार जानकी की पोस्टमाटम रिपोर्ट, उसकी मौत तीन जुले की सुभे साथ और नौ बज़े की बीच हुई है, मौत का करान एक्सेशिव ब्लीडिंग है, पर सार, मुल्टिबल फ्रेक्च्छ भी है, कोई CCTV? सार, बाइपास रोर था, हापे कोई CCTV कामरा नहीं मिला, सार, सार जानकी पचली छे साल से वही रहने, लेकिन आसपास के लोगों को उसके बारे में कुछ भी नहीं पता, सब लोग उसे बूडी मा कहते थे, और किसी से उसका कोई बैर नहीं था, सार, तो फिर ये रायस ट्रेलिंग के डिंक अंड्राइवर केस हो सकता है, आजको लोग कानून अंधा होता है, सबसे पहले विक्टिम की शिनाक्त, फिर सबूत और गवा अपराधी तक पहुँचने का जरिया बनते हैं, इसके बावजूत, देश भर में हर साल शिनाक्त ना होने की वज़े से, 40,000 से भी ज्यादा लावारी स्लाशों को ठीकाने लगाने की जिम् करने वाला कोई नहीं होता, वो क्यों मरा, उसे किस ने मरा, ऐसे मामलों में पुलीस को अक्सर मरने वाले के बारे में कुछ खास पता ही नहीं चल पाता, एक्सिडेंट में एक गुमनाम बुजर्ग महिला की मौत का ये अन्यूज्वल केस भी शुरूवात में ऐसा ही लग लेकिन जब इसकी कडिया खुलनी शुरू हुई तो एक गिनोना अपराद उजागर हो गया, एक ऐसा अपराद जिससे हर बाप अपनी बेटी को बचा कर रखना चाहेगा हम आपसे बे इंतहा मोहबबत करते हैं साहिब आलम लेकिन आप आका है और हम कनीस हमारी इन आखों से हमारे खुआब मत चीनी शहजादे और हम मल जाएंगे हो गई नो टंकी कितनी बार कहा है कि यह सब छोड़के घर काम काज करना सीखो मेरी अम्मा कहती है कि जब रूटी गोल होगी तभी और आत की जिंदिकी सफल होगी तो नाटक सी चुटी नहीं है तनी क्या नो टंकी करती लगती है कपड़े रखो अरे मां समाना बदल गया ह अच्छा अच्छा अच्कल सिर्फ लड़किया चुला चौका नहीं कर रही है देश भी संभाल रही है तुम तो बेटा ना बस घर समाल लो उतना ही बहुत है मेरी है अरे घर क्यों समालेगी भाई यार इसी गुडिया है हमारी सितारा बनके चंकेगी है आओ इधा और सिता अरे कुछ करिए है हाँ आ रही है बाई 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 चुछ दोगे ना तो लोग गाली देंगे अरे कौन गाली देगा भाई तब लड़कियों मारा नाम रोषन करेंगी तब देखना आ वही लोग ताली भी बजाएंगे और इस प्रतियोगिता के विजेता है रागिनी शर्मा और मैं रागिनी जी से अनुलोद करूँगा वो मंजपर आकर अपना पुरशकार गरन करे मुभारो थेंक यू रागिनी ना सिर्फ ये प्रतियोगिता जीती है बल्के हम सब लोगों का दिल भी जीता है इसलिए हमारे फिल्म डेरेक्टर मिस्टर नमंजाने उन्हें अपनी अगली फिल्म में बतोर हिरोई लेने का फैसला किया है हाँ हमारी पिटिया हिरोई बन गई भाई नाचो अरा नाचो बहुत बरिया बेटा बहुत बरिया अलनो नो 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 आये साव पूजा जड़ा चेक करो सर जड़ा असपास चेक करो तुम लोगा इस लड़की की बॉड़ी का कैसे पता चला सर शायद पचीस शबीस संग की लड़की हो गया और सर ये देखे ये रसी का निशन गले पर शायद रसी से एक गला गुटके मारा गया है और सर जबरदस्ती का कोई निशान लिए तो शायद इसके साथ रेप नहीं हुआ होगा ज़र आसपास चेक करो कोई रसी वगरा मिलती है क्या सर शर्मा पर एक बात समझ में नहीं आरी है इस जंगल में ये अकेली लड़की करने क्या होगी और किसे मिलने आयोगी सर एक चांस ये है कि से कि और माला गया है और बाड़ी को यहां लगे फिक दिया तो है सर एक फोन मिला फोन तो काफे नया अलग रहा है पुसकता है इस लड़की का हो इसे लभ में बेज़ो और चेक करो देखो क्या मिलता इसमें सर Pooja, बोड़ी को पोस्ट माटम के लिए भेज़ो सर सर, सर जो फोन हमें क्राइम सीन से मिला था उसे टेकनिकल टीम ने अनलॉक कर दिया वो फोन उसी लड़की का है, लड़की का नम रागी नी शर्मा है, शांतिनगर में उसका कर है कोई है, चला गर चेक करो, सर सर कोई नी है, सर, अंदर कमरे में अलमारी खुली हुए, सामान यहां मा पड़ा हुआ है, लगता है मामला चोरी का है चोरी यहां हुई, और रागिनी की लश भी है, यह से 6 किलो मेटर दूर जंगल में जगलिए सर हो सकता है, यह दो अलग translate काम हुए मुझे लगता है कि मुझे अ मुझा किया गया है, और बॉड़े को दम्म कहां कर दिया गया हो सकता है, सर एक देमेज फोन मिला है फोन को लैब में भेज़ो और इसका डेटा रिकवर करवाओ फोरे इसकी टिम को बिलाओ और पूरे घर से फिंगर पिंप्रिंट रफ़ाओ यह जल्दी जल्दी फोन करो और रिपोर्ट जल्दी जल्दी मंगाए सर, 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 क्या हुआ? आप लोग कोन है? सर, मैं रचना और ये मेरे हजबेंड है चिंतन हम यहाँ पडोस में रहते हैं पहाज यह रागी ने रहती है आप लोग उसे जानते हैं? हाँ सब हम तीन साल से पडोसी हैं बल्कि मैं तो उसे अपनी बहन मानता हूँ लेकिन क्या? हुआ कैसर? आपकी मुव ओली बहन का खून हो गया है और इस किलाश हमें यहाँ से 6 किलोमेटर दूर जाडियों में मिली है अच्छा एक बात बताईए आप रागनी से आखरी बार कब मिले थे? सर भी तीन दिर पहले मिले थे बिना किसी सहारे के तुम अपने पेरों पर खड़ी हो रागनी यह हमारे लिए गरू की बात है हमें खुशी होगी अगर तुम हमारी पार्टी में महीला विभाग की कारेकरता के रूपे शामिल हो जाओगी ज़रूर सरसती जी यह हमारी कारेकरता है शुष्मा जी और लटा जी और ये हमारा बीटा लोकेश और ये हमारी होने वाली बहु अंजली हलो हाई और लोकेश की होने वाली बतने अंजली इनका स्वागत करो जी मम्मी जी अब हम चलते हैं चलो ये साथ ये सरस्वती जी है रागीनी को अपने जन जीवन पाटी में आने का मौका दे रही है अरे वाग मुबारक हो ओ हेलो कहा कोई हो यो बहना कुछ नहीं वह मैंना अपको बताया था ना वह आदमी जिसके पास मेरे 2 लाक रुप एटके हुए उ मुझे परेशान कर रहा है मेरे पैसे ही नहीं दे रहा है रागीनी को किस बात के पैसे लेने थे सर रागनी फिल्म इंडिस्ट्री में काम करती थी शायद शूटिंगे पैसे होंगे जिस आतमी से पैसे लेने थे उसका नाम पता है? हाँ, बबलू बबलू अचा रागनी के साथ इस घर में और कॉन रहता है? कोई नहीं सर, रागनी अकली रहती थी उसकी फैमिली नहीं है? नहीं सर, है उसके ममी पापा है वो गाजेबात में रहते हैं लेकिन दूसरे गड में मतलब एक ही शहर में अलग लग रहते थे उनकी आपस में पॉबलम थी किया? सर, हाँ मैं नहीं पता सर ओके चीक है, इनका अड्रस पता है? हाँ पुजा, एड्रस ले लो सर और शर्वाँ इस बबलू का बता लगाँ सर नमस्कार इंस्पेक्टर साथ सर, आप यहाँ? हमें रागनी की मौत का बहुत दुख है वो हमारी पार्टी की कार्य करता थी आप उसके कातिलों को जल से जल ढूंड़िये अगर इस काम में हमारी किसी भी तरह की मदद की जरूरत हो तो हमें बताईए जी सर, शॉर नमस्कार सर सर, चारे अब अभी बात कर लें किया अभी नहीं रश्ता, बात में अभी मॉंका है, मारे पसर भी बात कर सकते हैं इतना गरम महल हो था आद में आराम से करते हैं ना आपकी बेटी से आपकी आखरी बार बात कब ही थी? दो सालों के सर दो साल? इतना लंबा टाइम? क्यो? हमाई बेटी रागनी को बड़ी हीरोईन बनना था सर उसने केंद्री नित्यमंदिर की अभिने प्रिद्युगता भी जीती थी सर प्रिद्यमिस्तान असिल किया था उसने और उस मन से अरिकतर नमन जाने तो वादा भी किया था सर कि हमाई बेटी रागनी को फिल्म में हीरोईन बनाएं के सब कुछते सर, हमाई बेटी का सपना पूरा होने जा रहा था तो फिर ऐसा क्या हुआ था? की आप लोगों ने अपनी बेटी से सारे रिषते नाते ही तोड़नीं एż एक तまने पारने में कैना था वार्कार सताने पारा था कि अज़ी ओर किया यहिए इसके सब करने देज पहले आ की अड़ है वर्कियो पहले कॉरी का एक लिख आरा था तू रामसिश तुभारी बेटी एक रात का दस हजार रुपया लेती है बान करता है तुम को चान से भार दे हम बाबा, आपने मेरे खातेर इस घर को गिर भी रख दिया था मैं नहीं चाहती थी कि मेरी मज़े से आप लोग के सार से ये चट चली जाए मुझे जो ठीक लगा मैंने किया बाबा चली जाती बेटा तो कोई बात नहीं थे जी लेते हम बिना चाहत के लेकिन बिना इजजद के कैसे चिहेंगे हम कर दिया पिंड़तां ते रामने हमाही लिए मर चुकी है ये निकल जाए इस कर से निकल जाए इस कर से आपकी बेटी ने समाज में आपकी नाग कटा दी तो आपने उसकी जान ही ले ली क्या कह रहा है सर आप उसके सपनों में हम भी उसके साथ थे हम अपनी इकलोती बेटी को कैसे मारेंगे हम ने ऐसा कुछ नहीं किया था ये अलग बात है कि चपशन हम ने उसे निकाला था उसके बार अम उसकी शकल नहीं देखी अब ये बताएं कि आठ तारिक को आप कहां थे आठ तारिक को अम ग़र पी थे सर बहर ज्यादा आना जाना नहीं होता है तो अम्यत ख़ड़ा रहती आजकल साब आपस एक विलती है आप मेरे बेटी के कातिलों को पकड़ना जरूर। जी. आप मेरे बेटी को इंसाब ते लिए सार। Sir, रागीने के कॉल रेकॉर्स इसके मुताबिब इसकी सबसे जादा बाते दो लोगोसे होती थी एक उसकी नेबर रशना और बुसरा बबलो दूबे यह वही बबलो दूबे तो नहीं है? इसके बारे में चिंतन ने बताया था Sir, लगता तो ऐसी ही करता क्या यह? लड़कियों की दलाली करता है मतलब इबात कन्फर्म है कि यह रागनी प्रोस्टिटूशन के बिजनिस में थी जी सर, अब तक की इन्वेस्टिगेशन में तो यही बात सामने आई है इस बबलो का बैग्राउंड चेक किया Sir, इसका क्रिमिनल रिकॉर्ड है रेप केस में अंदर जा चुका है Sir, रागनी ने इसे दो लाक रुबे दे रखे थे और उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड भी है इसके सर्च कहां तक पॉंची है Sir, उसका फोन भी बनने उसकी मोबाइल की लास्ट लपी से मेरट की शर्मा, मेरट गाजियाबाद किसी भी विल में चुपा हो, थूंडो से Sir Sir Sir, रागनी की पोस्टम रिपॉर्ट Sir, रागनी की प्रोस्टुशन में है यह बच्चा शायद इसके किसी कस्टमर का हो नहीं भूजा मुझे तो ऐसा नहीं लगता क्योंकि जो भी औरते इस प्रोस्टुशन के बिजनस में होती है वा सतर्क होती है सेफ्टी का ध्यान रखती है ऐसा हो सकता है कि रागनी का कुछ बॉइफ्रेंड हो वो उससे प्रेगनेंट हुई हो और रागनी ने शादी के लिए बॉइफ्रेंड पर दबाव डाला उसने इंकार किया और मा डाला Sir, हो सकता है उसका कोई रेगिलर कस्टमर हो यह बच्चा उसी का हो और यह रागनी उस कास्टमर को ब्लाकमिल कर वी हो इसलिए उसने रागनी को मारतिया होगा अब यह पॉसिबिल्टीज तो बास सारी है रागनी से जोड़े जितने भी लोग है सब की डिटेल्स निकालो और यह चंतन और रचना उससे भी पूच्टाच करनी हो सकता है सर रागनी का बरतिन उससे अकसर मिलनाया करता था लंबा चोड़ा लड़का था करीप छे फीट का बाइक से आता था बाइक का नंबर याद है यह सर नंबर तो नहीं याद लेकिन सर वो हेलमेट पहन के आता था रागनी कौन था यह बाभी वो मेरा बॉइफ्रेंड है क्या नाम इसका नाम में क्या रखा है आपको मिलवाई दूंगी अना शादी के दिन मिल लेना है यह रागनी ने लड़के का नाम क्या बताया था सर उसने नाम तो कभी बताया नहीं ठीक है मैं उस दिन भी नोटिस किया तुम कुछ कहने की कोशिश कर रही थी घबराओ मत जो कुछ भी है साफसाल पताओ किसी से भी घबराने की ज़रत नहीं है बताओ अराम से बताओ क्या कहना चाला सार मैं दस साल की थी जब मैं अपने माबाबसे अलग हो गई जब दारू पीते थे और रात को घर आके मुझे और मा को मारते थे मेरी मा मुझे बहुत प्यार करती थे इस दिन दिवाली का दिन खा और बाबा फिर से दारू पीके आये थे रचना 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 बिटा एक काम कर तु चाचा की बर चलीजा और हजरत वही रुखना ठीके मैं काल सबें तुझे खुद लेने आ जाओ अबकल एकी नहीं उनकी बेटी को यहां बेठ दिया मैंने कोई ठेका लेके रखाए किया सबको खिलाने का तीरे बोलो तीरे पच्ची यहीं पे हैं सुन लेंगे तो उन पर क्या आपड़ेगा और वैसे भी भाया की बेटी है वो भाया की बेटी है तो क्या मैं डरती हूँ भाया की बेटी है तो उनको बलो उनकी बेटी को खिलाए जिस तो घर में मिठाई कम आती है तो मैं अपनी बेटी को खिलू या भी रून की बेटी को हाँ देखो, आज के आज इसको यादे बगा दो, समझे हैं मैं बहां से निकली और रोते रोते एक टेंपो में जाके सो गई जब आख खुली तो मैं दिल्ली में थी, मैं बहुत डर गई थी और मैंने एक आदमी को बोला कि मैं कानपूर से हूँ तो उसने मुझे एक क्रेंग में बिठा दिया स्टेशन पहुची तो मैं पत्ना में थी वहां एक आदमी मुझे अपने घर ले रहा और अपने फैमिली के साथ मुझे नौकरानी बना कर रखने लगा फिर एक दिर मुझे वहां से भी निकाल दिया वहां से निकल के फिर एक एंजियो में गई वहां मैंने ट्वैल तक पढ़ाई कि और ये मुझे बही मिले थे हम लोगों निशादी कर ली लेकिन सार मुझे मिरी मां की बहुत यद आती है मुझे ऐसा लगता है कि मेरी मां मुझे ढूंड रही है तो फिर तुमने अपने माबाब को धुननी की कोशिश क्यो नहीं गी मैडम मुझे मेरा घर नहीं याद मुझे बस इतना याने कि हम कानपूर में रहते थे और हमारा गर स्टेशन के पास था और मेरे बाबा रिष्टा चलाया करते थे सर, आप मेरी माँ को ढूनेंगे ना, सर, प्लीज सर हम आपके माँ बापको ढूनने की पूरी कोशिश करेंगे हम अब बिलकुल चंजामत कीजिए, रिलाक्स हुझा, एक टीम इनकी फैमिली को ढूनने के लिए लगाओ जी सर, सव इक मिनट हलो, सर, बबलु का पता चल गया, वो मेरत में प्लाजा लोज में रुका हुआ हुआ है अगर मैं पकड़ा गया, तो सब कुछ उल्टी कर दूँगा कौन है रागनी को क्यो मारा, सब, मैंने नहीं मारा, रागनी को सब, मैं क्यों मारा जिस दिन रागनी का कतलवा, तूने उसे फोन किया था ना, दो लाख रुपे तूने देने थे ना उसके, वो रुपए ना देने पड़े, इसलिए फोन किया, बुला कर मार डाला उसके, सब, रागनी में लिए सोने का अंडा देन वाली मुर्गी थी साब, हर महिने लाख रुपे कमाता था उससे साब मैं, उसके मरने का सबस्यातर नुक्सान मुझे हुआ है, साब, मैं क्यों मारूंगा उसे, तो फिर उसके पैसे क्यों नहीं लोटा है, कैसे लोटाता था सब, पिछले आठ महने से काम नहीं कर र्ही थी, अकरो काम कर रही होता है, तो पिछले आठ महने से काम नहीं कर रही थी, तो तुने फोन क्यों है, व्से? लेकिन पैसे जाता लगेंगे हां, ऐसा जितना तू बोले, फिरो जागा काम है साब मुझे मालूम था कि वो मनाई करने वाली है, लेकिन साब तर इसे पोन किया देख बबलू, मैंने पहले ही बोला है, मैंने पहले ही चोड़ दी है एक रात का दू लाक रुपर दे रहा है, ठीके हां भोल दे, कितने बचे जाना है साब पांच बजे रागनी पिकर पॉइंट पे मिलने वाली थी, वहां से वो कस्टमर के साथ आगे जाने वाली थी साब, रागनी ने हां बोला और मैंने उनकी बुकिंग फुटल डीसर में करवा जी साब कस्टमर कौन था, कस्टमर का नाम थो नहीं मालूम साब लेकिन नंबर मालूम साब, शर्वा, इससे नंबर लोग क्स्टमर का बता लगाओ कौन है वो, सर्व अर्वा, शर्वा, शर्वा, इस बबलू ने अभी हमें पूरी जानकारी नहीं दिये, तुरस पर नजर रखो, क्योंकि इसकी एक्टिविटी हमें कातिल तक पहुचा सकती है, और एक बाद, इस बबलू से ना, इक रागनी के जितने भी कस्टमर के, सब के एक लिस्ट ले और सब से बात करके देखो, और वो डिलाइट होटल के, जाहें रागनी अपने कस्टमर के साथ जाती थी, वहां से CCTV फुटेज मंगाओ, और चेक करो कि कौन-कौन से ऐसे रेगुलर कस्टमर थे, जो उसके साथ महा जाते थे, चेक कर दो, आने, ज़रो, शर्मा, जब इस र उस केस का एक चश्मिदीद का बहा, वो लड़का जो फील बेचता था, वो तब से गाया बहा है, पता लगो का है वो, से खबियों ने बता है कि उसे एंजी रोड पे देखा गया है, एंजी रोड पे, ज़र ढूंड हो से, सर, सर, जो नंबर बबलु ने बताया था, वो इ आठ तारिक को रागिने की बुकिंग तो थी, लेकिन वह वह पहुची ही नहीं, CCDV फुटच, सर, यह आदमी देखे, यह आदमी हर दो दिन में रागिने के साथ दीखा गया है, सर, बबलु ने बताया था, कि यह कस्टमर हर दूसरे दन रागिने के लिए काल करता है, सर, रागिने काम तो बन कर दिया था, फिर भी ही यह कॉल करका था, नाम का इसका, आकाश अवस्ती, बुलाओ इसमे, सर, और सुनो, रचना को भी बुला, सर, यह बता रागिनी को क्यो मारा, मैंने, हाँ तूने, पहले उसे प्रिगनेंट किया, जब उसने शादी के लिए दब मेरा बच्चे, सर, माना में उसे रेगुलर मिलने जाता था, लेकिन सर, मैंने कभी उसे हाथ भी नहीं लगाया, लेकिन सर, मैंने कभी उसे हाथ भी नहीं लगाया, लेकिन सर, मैं सच कह रहा हूँ, सर, दरसल मैं दौर का रहने वाला हूँ, इसलिए ना यहाँ कोई दोस्त और में तुम्में एक अच्छा दोस्त एक आप हो और एक और एक कुछ नहीं जाने दो तदीन में शायद यूही जीना लिखा है अब तो मौत भी बिन बुलाए आएगी रागीनी बहुत परेशान थी सर कुछ तो बात थी जो से खाय जा रही थी शायद फस गई ती जिसम फरुशी के दल दल में लेकिन अमें पता चला है कि तूसके घर भी आता जाता था नहीं सर मैं कभी उसके घर नहीं गया मेरे पास तूसका फोन नंबर तक नहीं है तो घर का पता मुझे कैसे मालूम होगा मैं तो हमेशे उसे बबलू के थ्रूई मिला हूँ फूजा हाँ तो मिस्टर आकाश अवस्ति इस हेलमेट को पैचानते हो तुमारा है ना नहीं सर पैनो सर तो अचना गुम जा जाओ और वापस आओ वापस आओ सर शायद ये वो नहीं है ठीक है एलमोट उतार दो शिंग लेके जाओ दो जी सर और हां बेना बताये शहर छोड़कर नहीं जाओगे तुम जी सर सर मेरी मा का कुछ पता चला क्या सर ये तो वो बूरी माय ना जो लाज चौक पर बैठती थी तुम जानती हो ने? हाँ सर रागी ने मिलवाया था एक बाद रागी ने बहुत मानती थी इन्हें खाना पानी कंबल सब देती थी और क्या जानती हो इनके बड़े? सर और तो कुछ नहीं पता मुझे हर मुमकिन कोशिश के बावजूद असली कातिल पुलीस के हाथ नहीं आ रहा था तीन मेहने पहले जिस जानकी की रोड अक्सिडेंट में मौत हुई थी रागिनी उस बूड़ी मा की हर तरह से सेवा करती आई थी तो क्या जानकी के साथ हुए हादसे की कोई कड़ी? रागिनी मर्डर से भी जुड़ी हुई थी? रागिनी के मर्डर के दो हफ़ते बाद भी हत्यारा पुलीस की गिरफ्ट से कोसो दूर था फिर एक दिन पुलीस के हाथ एक ऐसा पुखता सबूत लग गया जो कि इस केस में एक नया मोड ले आया रागिनी के घर से जो फोल मिला था उसका डेटा रिकार हो गया यह रेखे चलो आपके और रागिनी के तालोक अपने ओपोजिशन के अची चाल है मुझे बदनाम करने को है यह फोटो जोटी है सर हमने सारे फोटो की जाच कराई है किसी भी फोटो के साथ कोई भी छिर्षाडनी की गई है मैंने का ना जूठी फोटो शॉप की सरे काम करते हैं आपका डिने टेस्स करा लेते हैं सब के लिए हो जाएगा मुझे डिने टेस्स नहीं करा ना दिखले हैंस आप इंस्बेक्टर तुमने वो हाथी और चुटी वाली कहानी चुलिए ना जीपे अपने दायरे में रहे को चीए आप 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 जैन सर जी आप जी ध्यान रखूंगा जैन सर क्यों आप कुछ नहीं इस देव पुरसाद शुकला के खिलाब हम सिर्फ इन फोटोग्राफ्स के आदार पर कारवाई नहीं कर सकते हमें इसके ग्रेबान तक पहुँचने के लिए कुछ और फुक्ता सबूच चाहिए शर्मा तुम्हें आदे रागिनी के फादर ने हमें बताया था कि रागिनी को एक डिरेक्टर ने फिल्म उफर की थी क्या नाम था उस डिरेक्टर का नमंजा नमंजा बात करो उससे और पता करो कि क्या हुआ था उस कारक्रम में क्योंकि उस कारक्रम में ये देव प्रसाद शुक्ला और उसकी पतनी दोनों शामिल के रहो ना हो मज़े लगता है कि इस सारे चक्रवी के शुरुवात उसी पृतियोग कैसे हुई सर्फ उस प्रोडूसर नमंजा से बात हुई उस वक लंडन में अपने फिल्म की शुटिंग कर रहा उसने काल कि देव प्रसाद शुक्ला के कहने पे उसने रागीनी को फिल्म तो उफर की थी लेकिन ना वह अभी रागीनी को मिला है कि देव प्रसाद शुक्लार उसके आदमें पर नजा रखो और साथी साथ बबलू पर एक मिल से हलो ठीक है मैं पॉच्छ थी सर कानपूर में रचना की माच उस मुहले में रहती थी उसका पते चल गया वेरी गुड काम करो तुम मुआ के ले निकलो सर्म अजना की मा को ढुड़ना असान नहीं था तो दूसरी तरफ रागिनी मर्डर केस में भी पुलीस कई अंसुल्जे सवालों से जूच रही थी रागिनी के घर आने वाला उसका बॉइफ्रेंड आखिर कौन था देव प्रसाद शुकला के साथ रागिनी के क्या सम्मन थे और सबसे बड़ा सवाल रागिनी जिस्म फरोशी के उस जाल में आखिर कैसे फसी ये लो, ये प्रटिशन है, साइन कला सर् सर् सर्मने सभी सस्पेक्श के नज़र रखी थी सर्य कुछ फोटेज थे सर्य आजाद नगर के पार्किंग लोट की फूटेज है यहां पर बबलू के देखे, इससे पैसे ले रहा है पर पैसे लेके चला गया पर सर्य यही आख्मी रागिनी के मुर्डर से एक दिन पहले है उसके ख़र के आसपास मन रहा दावा नजर आ रहा है यह तो दिरप्रसाद का बॉडिगाड है क्या नहीं है इसका? सरोम प्रकाश लेके आओ इसे देख बबलू ने अपने सारे गुनाह कबूल कर लिये और यह भी कबूल किया है कि तूने उसे चुप रहने के लिए पैसे दिये थे और हम जानते हैं कि वो डिरेक्ट तूने पैसे नहीं दिये थे किसी और ने दिलवाये थे और रागनी के मर्डर से पहले तूसके घर के आसपास मन रहा रहा था CCTV फुटेज है हमारे पास जिसमें तू साफ नजर आ रहा है और तेरे फोन की लोकेशन और तेरे कॉल रिकॉर्ड भी हैं हमारे पास कि तूने कब-कब रागनी को कॉल किया था सब दर्ज हैं हमारे पास बोल साब यह बास से अचे कि मैं उसके घर के पास किया लेकिन साब आज तक मैंने उसको फोन नहीं किया कभी कोंन फोन करता था जूफ तेरे मूज से उसका नाम सुनना चाहता हूं। तो ऐक सरकारी गवाब बंजा पूर सारी जिन्ती की जील में सड़ना ह। चौईस तेरी है हाथी और चीटी की कहानी सुनी है मैंने शुक्षेज कि अगर एक बार हाथी के कान में चली जाए तो उसे तंडव करवादे दिया अब मुद्दे की बात शुरू करें हैं? मैंने ही रावने को फिम दिलाने के लिए नमन से बात किती है सर, उन्होंने मुझे अपने फिल्म में हिरोईन बनाने का वादा किया था उनका एक आदमी सुरेश एक अपते पहले मुझे घाजयाबाद में मिला अरे मैडम, अगर फसल उगानी है तो बीजदो भोने ही पड़ेगा चार लाग रुपे खर्च होंगे कॉस्टूम का, ओडिशन का, पोटफोलियो का शोरी लगा मेरे बहुत पैसा खर्च होता है काम निका लिए चाहए पानी सब करना पड़ता है अब जब चार लाग रुपे खर्टे हो जाए ना मुझे फोन कर देना, पर इतना स्योर है कि काम दिलाने की गारंटी मेरी है मेरी बाबा ने 4 लाग रुपे वियाज पिली थे और वो सारे रुपे मैंने सुरेश को दे दिये अब चार दिन से हो मेरा फोन नहीं उठा रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ, क्या बोलू बाबा को हरो मतरावनी मैं तुम्हारे पैसे दिलवाऊँगा मैं तुम्हे रोइन बनाऊँगा मैं हूँ ना परिशाम मत मैं नमन से बात कर लोगा तुम्हे तुम्हारे पैसे मिल जाएगे बस एक बात याद रखना मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ और ये सुरेश कौन है पता नहीं शायद सुरेश ने ही नमन के नाम से रागनी को बेवकूफ पनाया मैंने जो घूंगने की बहुत कोशिश के लेकिल वो मिला नहीं मुझे पता चला कि रागनी प्रोस्टिटूशन के बिजनिस में आगई एक दिन मैंने उसे कॉल करके कहा कि मैं तुम्हे घर लेकर देता हूँ तुम्हारा खर्चा उठाता हूँ तुम्ही धंदा छोड़ दो मेरे साथ रहो अमानुदू पिछले प्छले छ Assembly मेरे उसे कोई तालुकात नहीं है मैंने उसे सारे रिष्टे तूड़ दिये तो ऐसा क्योंकि आपने जाह है कि दितिखन को तूंत मैं बर गए अब जब फुरे छे मेरे उसे को तालूकात ही नहीं तो यह बात जाहिए ए कि उम सेALKम तु लेकिन मेरी आपसे एक रिप्रेस्ट है कि इन बात बाहर लाएं, इलेक्शन सरप पर हैं, इतना तय था कि देव प्रसाज शुकला का रागीनी की मौत से जरूर कोई कहरा सम्मन था, वो अब इस केस में एक प्राइम सस्पेक्ट बन कर उबरा था, साथ ही पुलीस को ये भी श गवार राजू के रूप में, पुलीस के हाथ एक बड़ी सफलता भी लग गई, आज तो सारे फूल बेगे ही ने, सरी, राजू, हाँ सब, राजू बेटा, तुम पहले ये फूल लाल चौक पर बेचा करते थे न, हाँ सब, वहां कमाई कम होती थी, और यहां कमाई हाँ सब, मैं वही था, राजनी देदी बूडी मा को खाना देका जैसी निकली, पीछी से कार आई, और बूडी मा को उड़ा कर चली गई, सरी, यह हो सकता है कि वह गाडी राजी नहीं का बीचा कर रही है, और गलती से जानकी को टक्कर मारी, हाँ, पॉसिबल तो है, अच् बैल गाडी से मित थी, राजनी पॊइफिटि, श्रमा, यह यह दूनों केस, एक दूसरे से जुड़े वे हैं, उ बैल गाडी का निशान राजनी के बॉइफ्रेंड के हेल्मट पर विखा, जी सर्ध, हाँ, यह यह बैल गाडी थी, यह बैल गाडी थी, यह, पीति उस कटो, शाइबर, सीची टीवी खंगालो, सारा नाकाबंदी करो, कुछ भी करो, I want that car anyhow, sir. Sir, DNA report, सब्सक्राइब के हिसाब से, देव प्रसाद का DNA, रागिनी के बच्चे के DNA से मैच करता है, लेकिन सिर्फ 25 प्रसाद. मतलब वो देव प्रसाद नहीं है, उसका भाई या बेटा है, लेकिन से देव प्रसाद का कोई भाई नहीं है, मैं सच क्या रहा हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया, देख लो केशकुमार, पुलिस की मार तुसे नहीं पाएगा, इसलिए जो भी है, पूरा सच बता, वहनना ब रागनी के पेट में पल रहे बच्चे का डियने टेस्ट कराया हमने, जो तेरे डियने से मैच होता है, मतलब तू उसका बाप है, तो यह हलमेट देख रहा, तरे घर से बरामत किया हमने, तेरा हलमेट है यह, जिसे पहन कर तू रागनी से मिलने जाता था, जूट मत बोलना क्योंकि कवा है मेरे पास, और यह, बैल गाड़ी का स्टिकर, तेरे बाप की पॉलिटिकल पार्टी का पुराना चुनाव चिन्या यह, यह बात भी हमें पता है, तो तेरी गाड़ी और हेलमेट, दोनों पर हैं, पताता हूं सर, सब पताता हूं, रागनी मेरे कहराया करती पापा से मिलने, तब ही मैंने उसे पहली बार देखा, हमारे बीच बात्चीक चालू हो गई, वो मुझे अच्छी लगती थी सर, रागनी पापा के जाल में फच चुकी थी, यह बात मैं जानता था, इसलिए मैं उससे चुप-चुपके मिलने लगा, और एक दिन लाल चौ रागनी और पापा के बीच सारे रिष्टे खत्म हो चुके हैं, तो हम फिर मिलने लग गए, बाते करने लग गए, हमारे बीच की दूरियां धीरे धीरे कम होई, हम और नस धीक आ गए, लेकिन एक दिन अजिली ने मुझे और रागनी को एक साथ देख लिया, उसे हमारे र रागनी ने बताया कि वो प्रेगनेंट है, मैं बच्चा नहीं की रहूंगी, शादी कर रहा है ना तू, मैं भी देखिया उस अंजली के साथ तू कैसे शादी करता है, शादी तो मैं करूंगा, और तू कुछ करने ही पाएगी, निकल मेरे घर से, गेट रॉस्ट, रागनी अगर यह बात यहां से बाहर निकली ना तो तेरे लिए अच्छा नहीं होगा, शाद, निकल, और जब रागनी ने एबोर्शन कराने से इंकार कर दिया, और तुझे एक्सपोज करने की धंकी दी, तो मार डाला उसे, नहीं सर, हां मैं गुस्से में था, लेकिन मैं उसको मा नहीं है सर, सर, यह देखिया, तुने नहीं मारा ना रागनी को, नहीं सर, तो यह क्या है, रिपोर्ट है यह, इसमें साफ साफ लिखा है, तेरी गाडी में रागनी के बाल मिले, और फार्म के ट्रेसिस, जो रागनी का गला घोटने से पहले उसे सुगाया गया था, बोल, स सर, मेरी गाड़ी है, दो तिन पहले ही वापस आई है, लेकिन यह गाड़ी तो, सर, वो गाड़ी तो मैंने किसी को दी थी, किसको? तो, मैड़म अंजली, तो शुरू से बताओ, बोलो, बोलो! मैं लोकेश और रागनी को रंगे हाथों पकड़ लिया था, लोकेश न मुझे प्रॉमिस किया था, वो उससे कभी नहीं मिलेगा, फिर भी वो उससे मिलने गया, मैं उसका पीछा किया, वो रागनी के घर के अंदर चला गया, मैं भही खड़ी थी, कुछ तेर बाद वो वा मैं माद़ कर सकता हूँ, कितने पैसे देपा हुगी, जो तम बोलो, कितने में डील हुई थी, तस लाग, कौन था व आदमी, उससे पहले मैंने उसी कभी नहीं देखा था, तुमने उसके साथ 10 लाग रुपे की डील की, और तुमें पता ही नहीं वो कॉन आदमी था, बेव यह, पूरे घर के अच्छे से तलाशी लो, कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए, सर आप लो यहाँ पर क्या हुआ है, सर, चिंतन का है, चिंतन तो घर पे नहीं है, लेकिन क्या हुआ, अभी पता चल जाएगा क्या हुआ है, सर, करेकि 캐श मिला ठाको, लत लो, किसके है, सर, मुझा नहीं पता यह, जुल्री किसे की अदै किसके है? नहीं सर यह मेरे नहीं है मैं बताता हूँ किसके है यह गहने रागिनी के है और यह पैसे देख रही हो यह पैसे रागिनी को मारने की कीमत तुम्हारे पती चिंतन ने रागिनी को मारने की सुबारी ली थी सर आपे क्या बात कर रहे हैं तुम भी तो इसमें शामिल नहीं हो? सर, मुझे इसके बार में कुछ नी बता, मैं सर्च कह रही हूँ अगणाजी रागनी को क्यो माना तूने? तू तो उसे बहन मानता था ना? सब दिखावा था सर, पैसे नी थे मेरे पास जानती थी हूँ, मुझे बेखने वाला था यह भी पता था उसको कि इस चुकाने के पैसे नी थी मेरे पास और जिससे उधार लिया था वो गर तक आ गया था सलीम भाई, मैं आपके पैसे पक्के से लटा दूआ मुझे बस थोड़ी और महलत दे तो पस एक महिना और अगर एक महिने बाद भी पैसे नहीं आए तो यह घर तो बेके गई इसके साथ साथ तू भी दुनिया से उठ जाएगा भाईया, यह कौन था इन्होंने उनसे पैसे लिये थे बिसनेस के लिए बिसनेस तो डूब गया अगर पैसे नहीं लोटा पाई तो जान से मारनी के धमकी दे रहे लागनी तेरे पास कोई पैसे हो तो मैं लोटा दूँआ भाईया, सच मेरे पास कुछ भी नहीं है एक से आने वाले थे लेकिन वो भी अटके पड़े जूट बोल रहे थी वो मिश्टर शुकला साब के बहुत आसान थे उस पे लोकेश का भी उसके घर आना जाना था पैसे तो थेर उसके पास उस दिन जब लोकेश उसके घर पे आया तो मैंने किड़की सुन दून की बाते सुन ली आइस थे हैंर। वाहर निकला और अपनी गड़ी उपैठकर जैसे निकला मुझे अजली का आवास तना ही थी वह अजली की ओवास तना हाई थी मुझे उस अई पेसे कमाने के जरिया नजर आया मैंने जाकिए आनली से बात लोके कितने पैसे देपा होगी अरे चिंतन बहें हैं आप लोकेश की गाड़ी में हाँ उसी नहीं बेजा है मुझे आओ बेटो ठीक है मेरा लालच बढ़ गया था सर लागनी को मारने के बाद मैंने उसके पर्स से उसके घर की चाबी निकाली और उसके घर जाकर अजमारी से सारे गहने और पैसे चुरा लिए तुने स्रफ रागनी काई कतल नहीं किया बलकि भाई बहन के रिष्ट्य का भी कतल कर डाला चिंतन को रागनी के खून के इलजाम में उम्रकेत की सजा सुनाई गई वही रागनी की हत्या में भागिदार अंजली को भी गिरफतार कर सलाखों के पीछे भेज दिया गया साथ ही लड़कियों को जबरदस्ती जिस्म फरोशी के दलदल में उतारने वाले देव प्रसाच शुकला और बबलु को भी सक्त सजा हुई जान की एक्सिडेंट केस में दोशी पाये जाने के बाद लोकेश को भी कड़ी सजा सुनाई गई अब नहीं शर्मा अभी केस कतम नहीं हुआ है एक बड़ा काम करना भी बाकी है अमा बेर राचिना अब लड़कियों को भी महत्वा कांख्षा और सपनों के पंक लगा कर उडान भरने का उतना ही हक है जितना की लड़कों का लेकिन समाज में लड़कियों को अब भी उपयोग और उपभोग की वस्तु समझने वालों की कमी नहीं ऐसे लोग बड़े शातिर तरीकों से मासूम लड़कियों को लुभाने की कोशिश करते रहते हैं रागीनी के साथ शुकला और बबलू ने यही किया लेकिन रागीनी की मौत के तीन महीने बाद पुलीस ने ना सिर्फ बुजर्ग महीला की मौत का कोल्ड केस सुलजा लिया बलकि इस मामले में दोशी चिंतन की पत्नी रचना को 20 साल पहले बिछडी उसकी मा से मिला कर मानवता की मिसाल कायम की जिसके लिए हमारी टीम उन्हें दिल से सलाम करती है अपनों की बजाए गैरों पर जरूरत से ज्यादा भरोसा कितना खतरनाक साबित हो सकता है वो रागीनी के केस को देखकर समझा जा सकता है उसने माबाप को छोड़ कर जिस चिंतन पर भरोसा किया उसी ने उसे शर्मसार कर दिया अपने परिवार में उम्र और अनुभों में बड़े और तजुर्बेकार लोगों की एहमियत को समझे और उनसे सलाह लेने में जरा भी नहिच की चाहें अब मैं सोनाली कुलकर्णी आपसे विदा लेती हूँ फिर मिलेंगे Crime Patrol सतर्क Justice Reloaded के एक नए केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें मास्क पहने, सोचल दिस्टंजिंग बनाये रखें सानिटाइजर का इस्तमाल करें देखते रहें, Crime Patrol सतर्क जैहें